इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। जिलर्टा असी टैबलेट का इस्तेमाल उच्छ बलड प्रेशर और हॉट फेल का इलाज करने के लिए किया जाता है। यह दवा बलड प्रेशर को कम करके भविश्य में होने वाले हॉट अटैक और स्ट्रोक की रोकथाम में मदद करती है। यह डाइबिटीज के मरीजों में किड्नी फंक्षन को भी सही रखने में असरकारक साबित होती है। जिलेटा असी टैबलेट को अकेले या अन्य दवाओं के साथ कॉम्बिनेशन में दिया जा सकता है। इसका सेवन खाने के साथ या भूखे पेट दिन या रात में कर सकते हैं। हाला कि बहतर लाप के लिए इसका सेवन रोज एक निर्धारित समय पर ही करना चाहिए। स्वस्थ महसूस करने या ब्लड प्रेश पर नियंतरन पाने के बाद भी इस दवा का नियमित रूप से सेवन करना जरूरी है। हाई ब्लड प्रेश वाले अधिकांश मरीज अपने आपको बीमार महसूस नहीं करते हैं। लेकिन अगर आप दवा का सेवन करना बंद कर देते हैं, तो लक्षन और बिगड़ सकते हैं। यह व्यापक रूप से इस्तेमाल की जाने वाली दवा है और लंबे समय तक इसका सेवन करना सुरक्षित माना जाता है। आप अपनी जीवनशेली में कुछ बदलाव करके भी अपने ब्लड प्रेश को कम कर सकते हैं। आप नियमित रूप से एक्सिसाइस करके, वजन कम करके, धूमपान बंद करके, शराब के सेवन में कमी करके और अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार, खाने में नमक की मात्रा को कम करके ब्लड प्रेश पर नियंतरन पा सकते हैं। अधिकांच मरीज इस दवा को अच्छी तरह सहन कर लेते हैं, और इससे बहुत कम साइड इफेक्ट होता है। कुछ मरीजों को इसकी पहली खुराक लेने के बाद चक्कर आने की शिकायत हो सकती है। इससे सिरदर्प के लक्षन भी नजर आ सकते हैं। अगर आपको ये साइड इफेक्ट महसूस होते हैं और आपको राहत नहीं मिलती है, तो अपने डॉक्टर को बताएं। इस दवा का नियमित इस्तिमाल करने से वजन बढ़ने की कोई रिपोर्ट नहीं मिली है। अगर आपको किड्नी या लिवर से समबंधित कोई बीमारी है, तो इस दवा का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लें। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली माताओं को भी इसका सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। इस दवा का सेवन करने के दौरान डॉक्टर नियमित रूप से आपका किड्नी फंक्शन, बलड प्रेशर और खून में पोटेशियम लेवल की जा आपके बाद